कपास की नीलामी। दरअसल Mandi टैक्स को लेकर मंगलवार से Mandi में व्यापारियों की अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू हो रही है। हड़ताल की सूचना पर सोमवार को किसान बड़ी संख्या में कपास लेकर Mandi पहुंचे, लेकिन भाव नहीं मिलने से आक्रोश जताया। किसानों का कहना है कि व्यापारियों की हड़ताल से रबी की बोनी पूरी तरह से प्रभावित हो जाएगी। वहीं किसानों की उपज नहीं बिकने से कई काम भी प्रभावित होंगे। अन्य प्रदेशों की तरह ही मध्य प्रदेश में भी कपास के व्यापारी Mandi टैक्स पचास पैसे किए जाने की मांग कर रहे हैं, जिसे लेकर पूरे प्रदेश में कॉटन एसोसिएशन द्वारा मंगलवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल की जा रही है। हड़ताल के से पहले सोमवार को खंडवा कृषि उपज Mandi में सौ गाड़ी कपास की आवक देखने को मिली। यहां किसान अपनी उपज लेकर पहुंचे, लेकिन भाव नहीं मिला और व्यापारियों का कहना था कि कपास गीला है और खराब है, जिसके कारण बोली नहीं लगी। भाव नहीं मिलने पर किसानों को अपना माल कम कीमत पर ही बेचना पड़ा। उधर किसानों का कहना था कि पता नहीं कब तक हड़ताल चलेगी, ऐसे में माल रुक जाएगा तो को, कोई काम नहीं हो पाएगा। दरअसल पिछले सीजन में किसानों को कपास का भाव दस हजार रुपए से ऊपर मिला था, जिसके चलते किसानों को उम्मीद थी कि इस बार भी भाव अच्छा मिलेगा। बारिश के चलते कई क्षेत्रों में कपास की फसल प्रभावित हुई। सोमवार को कुल सौ गाड़ी कपास की आवक Mandi में रही और वहां अधिकतम भाव छियासी सौ पचपन रुपए तक देखने को मिला, जबकि न्यूनतम भाव अट्ठावन सौ रुपए दर्ज किया गया। भावों को लेकर भी किसानों ने नाराजगी जताई, लेकिन मजबूरी वश बेचना पड़ा। वहीं कुछ किसानों ने कहा कि उन्हें नौ हजार रुपए क्विंटल का भाव मिलने की उम्मीद थी, लेकिन उनको आठ हजार से भी नीचे का भाव मिला। वहीं कुछ किसानों को पैंसठ सौ रुपए क्विंटल भी भाव अपनी कपास का देखने को मिला, जहां पर किसान संतुष्ट नहीं हुए। कपास के किसानों का कहना है कि Mandi की हड़ताल से किसानों का पूरा साल बिगड़ जाएगा। किसान बहुत उम्मीद लगाकर बैठे थे, जिनकी कपास निकलकर घर खलियान में रखी हुई है, उनका बहुत ही बड़ा नुकसान होगा। दरअसल रबी सीजन में गेहूं चने की बोनी की तैयारी किसान को करनी है, जिसके लिए रुपए की जरूरत है। कपास बिकने पर किसान अगली फसल की तैयारी करता है, जो प्रभावित होगी। इसके अलावा त्योहारों के समय किसानों को उपज का भाव मिलता है तो शुभ कार्य के लिए भी तैयारी होती है। हड़ताल लंबी चली तो इस बार किसान कुछ नहीं कर पाएंगे। मध्य प्रदेश में अन्य प्रदेशों की तरह कपास पर Mandi टैक्स लिया जाना चाहिए, इस मांग को लेकर व्यापारी हड़ताल पर हैं। अन्य प्रदेशों में पच्चीस से पचास पैसे टैक्स लिया जाता है, जबकि मध्य प्रदेश में डेढ़ रुपए से बीस पैसे अतिरिक्त निरीक्षित शुल्क के नाम पर वसूल किए जा रहे हैं, जो अनुचित है। टैक्स कम होने से किसानों को भी इसका फायदा मिलेगा। Bureau report, Market Times T V.